Hello students, my name is Zeba Akhtar, I am your chemistry faculty. तो जैसा कि बच्चों आप जानते हैं कि हम metal Non Metal वाला चैप्टर पढ़ रहे थे और उसमें हमने चार लेक्चर कंप्लीट कर लिए। हमने पढ़ लिया कि मेटल्स क्या होते हैं, नॉन मेटल्स क्या होते हैं, उनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज क्या होती हैं और साथ ही हमने पढ़ लिया कि उनकी केमिकल प्रॉपर्टीज क्या होती हैं। उसके बाद हमने फोर्थ लेक्चर में स्टार्ट किया था कि मेटलर्जी क्या होती है, metal का एक्सट्रैक्शन कैसे करते हैं, मैंने आपको समझाया था, ओर्स क्या होते हैं, मिनरल्स क्या होते हैं और इम्प्योरिटीज जो मैट्रिक्स होती हैं वो क्या होती हैं। ठीक है, इतना हम कवर कर चुके हैं। आज के लेक्चर में जो फर्स्ट स्टेप है, फर्स्ट स्टेप में हमने प्रीवियस लेक्चर में फर्स्ट स्टेप के तीनों हमने सब टॉपिक्स पढ़ लिए थे, जिसमें हमने फिजिकल मेथड को पढ़ा था, राइट। आज मैं पढ़ाऊंगी आपको केमिकल मेथड। तो बच्चों केमिकल मेथड में हमारा एक ही टॉपिक है जो कि है लीचिंग। उसके बाद हम सेकंड स्टेप पर आ जाएंगे। ठीक है, तो हम पहले फर्स्ट स्टेप को कंप्लीट करते हैं। फर्स्ट स्टेप है हमारी एनरिचमेंट ऑफ ओर की ही फर्स्ट स्टेप है, जिसमें हम इम्प्योरिटी को अलग कर रहे हैं, किसमें से, ओर में से, मेटेलिक ओर में से, जो metal वाला ओर है आपका उसमें से हम क्या कर रहे हैं, अलग कर रहे हैं किसको, इम्प्योरिटी को। तो हमारा टॉपिक है लीचिंग। लीचिंग में क्या हो रहा है, leaching is a process, leaching एक प्रोसेस है जो कि वाइडली यूज किया जाता है कहाँ पे, मेटलर्जी के प्रोसेस में। मेटलर्जी का मतलब आप जानते हैं कि हम एक्सट्रैक्शन कर रहे हैं metal का, किसमें से, metal के ओर में से। ठीक है, इतना क्लियर है आप सभी को। Where ore is treated with chemical, क्योंकि ये लीचिंग का प्रोसेस है तो इसमें हम क्या यूज कर रहे हैं, केमिकल का यूज कर रहे हैं। ये एक केमिकल मेथड है जिसमें केमिकल का हम यूज कर रहे हैं to convert the valuable metal into soluble salt, यानी कि metal को हम किस में कन्वर्ट कर देंगे, सॉल्यूबल सॉल्ट में कन्वर्ट कर देंगे। समझ आ रहा है आप लोगों को? मैंने आपको क्या पढ़ाया कि लीचिंग क्या होती है बेटा। लीचिंग एक एक्सट्रैक्टिव मटेरियल है, एक्सट्रैक्टिव मेटलर्जी का प्रोसेस है। ठीक है, तो इसमें हम क्या कर रहे हैं, केमिकल का यूज कर रहे हैं और केमिकल का यूज करके हम क्या करना चाह रहे हैं, metal को अलग करना चाह रहे हैं, यानी कि metal ओर को अलग करना चाह रहे हैं। और यहाँ पर जो metal का ओर है वो किस में कन्वर्ट हो जाएगा, सोल्यूबल सॉल्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। और जो बच्चों आपकी इम्प्योरिटी है वो डिसॉल्व नहीं होगी, तो इसलिए वो इनसॉल्यूबल रहेगी। क्लियर है आपको इतना? ओके, तो अब हम रिएक्शन की हेल्प से समझते हैं। देखिए यहाँ पे लिखा है जिंक सल्फाइड।
अब देखिए जब आप जिंक सल्फाइड लिखते हैं तो आप पीएच की जगह एफ भी लिख सकते हैं स्पेलिंग में, वो भी ठीक है। किसी किसी बुक्स में एफ लिखा होता है और किसी बुक्स में पीएच लिखा होता है, तो दोनों ही तरीके से आप जिंक सल्फाइड लिख सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे आप ऑक्सीजन तो जानते ही हैं, O2 होता है। ये है हमारा सल्फ्यूरिक एसिड। क्या है बच्चों ये? सल्फ्यूरिक एसिड है। इतना क्लियर है। अब देखिए ये जो सल्फ्यूरिक एसिड है यहाँ पे, ये लीचिंग एजेंट है। यहाँ पे यही एक केमिकल है जो कि क्या कर रहा है, एक्सट्रैक्शन में हमें हेल्प कर रहा है। यानी कि हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, इम्प्योरिटी को अलग कर रहे हैं किसमें से, ओर में से। तो यहाँ पे क्या फॉर्मेशन हो गया, सॉल्यूबल सॉल्ट का फॉर्मेशन हो गया। तो सॉल्यूबल सॉल्ट क्या बन गया बच्चों, जिंक सल्फेट। कौन सा सॉल्यूबल सॉल्ट बना है, जिंक सल्फेट बना है। वाटर आप जानते हैं H2O, और यहाँ पे सल्फर। ठीक है, क्लियर है इतना? यानी कि हमने क्या लिया था, जिंक सल्फाइड लिया था। जिंक सल्फाइड क्या था हमारा, ओर था जिसमें इम्प्योरिटी प्रेजेंट थी। ठीक है, H2SO4 के साथ उसको ट्रीट करवाया तो क्या फॉर्मेशन हो गया, H2SO4 के साथ ट्रीट कराने पर ZnSO4 यानी कि जिंक सल्फेट का फॉर्मेशन हो गया। और जिंक सल्फेट क्या है बच्चों, सॉल्यूबल सॉल्ट है। और यहाँ पर इम्प्योरिटी जो है वो सारी अलग हो जाएगी और वाटर का फॉर्मेशन हो जाएगा। क्लियर है सभी को इतना? अब आ जाते हैं हम हमारी नेक्स्ट स्टेप पर, स्टेप नंबर टू, जिसमें हम पढ़ने जा रहे हैं, क्या पढ़ने जा रहे हैं, एक्सट्रैक्शन ऑफ Metal हम पढ़ने जा रहे हैं from the concentrated ore. Concentrated ore से अभी हमने क्या किया था, फर्स्ट स्टेप में हम जब से क्या कर रहे थे, फिजिकल और केमिकल मेथड में हमने ये पढ़ लिया था कि इम्प्योरिटी को किस तरीके से अलग करना है ओर में से। अब हमारे पास ओर आ चुका है जिसमें इम्प्योरिटी नहीं है। ठीक है, अब हमें उस ओर में से पर्टिकुलर Metal को अलग करना है जिसकी परसेंटेज ज्यादा है। ठीक है, तो सबसे पहले क्या करेंगे हम, कंसंट्रेटेड ओर को लेंगे और उसको किसमें कन्वर्ट करेंगे बच्चों, Metal ऑक्साइड में कन्वर्ट करेंगे। ठीक है, सबसे पहले हम उसको Metal ऑक्साइड में कन्वर्ट कर रहे हैं। अब उसको Metal ऑक्साइड में कन्वर्ट करने के लिए आपको कुछ मेथड्स पढ़ने पड़ेंगे बच्चों। तो यहाँ पे वो कौन-कौन से मेथड्स हैं जो हम पढ़ेंगे आज, कैल्सिनेशन पढ़ेंगे और साथ ही हम पढ़ेंगे रोस्टिंग। तो कैल्सिनेशन और रोस्टिंग एग्जाम में ज़रूर आता है। अगर हो सकता है कि एग्जामिनर आपको इस तरीके से पूछे कि आप इन दोनों में डिफरेंस बताइए या इसके बारे में लिखिए या रिएक्शन बताइए, तो आज मैं आपको पढ़ाऊंगी, आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है आपका रिडक्शन। देखिए, जब आपके पास मेटेलिक ऑक्साइड आ जाएगा उसके बाद आपको उसको रिड्यूस करना है। रिड्यूस करके उसमें से आपको ऑक्सीजन हटाना है और metal अलग करना है। ठीक है, तो ओवरऑल हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे, देखिए रिडक्शन है। अब रिडक्शन से क्या मिलेगा हमें, क्रूड metal मिलेगा। लेकिन क्रूड metal कब मिलेगा, जब हम रिडक्शन के ये सारे प्रोसेस लगाएंगे। तो ये जो प्रोसेसेस हैं ये किसके हैं, ये रिडक्शन के ही प्रोसेस हैं। ओके, तो सबसे पहले सेल्फ रिडक्शन हो सकता है किसी और में जब आप रिएक्शन करा रहे हैं तो सेल्फ रिडक्शन हो जाए, अपने आप ही वो रिड्यूस हो जाए, या फिर हीटिंग की वजह से रिडक्शन हो जाए उसमें से और हमारा metal अलग हो जाए, या फिर आप रिड्यूसिंग एजेंट का यूज करके भी metal को अलग कर सकते हैं। और लास्ट है आपका by carbon, by carbon monoxide and by aluminium. यानी कि यहाँ पे जो तीन आपको रिड्यूसिंग एजेंट दिख रहे हैं इनकी हेल्प से आप क्या कर सकते हैं, metal को अलग कर सकते हैं कंसंट्रेटेड ओर में से। एंड लास्ट है आपका बाय इलेक्ट्रिसिटी। और कुछ जो हाईली रिएक्टिव एलिमेंट्स हैं जो कि इन रिड्यूसिंग एजेंट्स के थ्रू आप अलग नहीं कर पाओगे, उन मेटल्स को आप इन रिड्यूसिंग एजेंट्स के थ्रू अगर अलग ना कर पाओ तो फिर आप क्या करोगे, फिर आप इलेक्ट्रिसिटी का यूज करो। क्लियर है इतना? ओके स्टूडेंट्स, आगे बढ़ते हैं। हैं फर्स्ट, फर्स्ट स्टेप मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ, सेकंड स्टेप अब मैं शुरू करने जा रही हूँ। तो सेकंड स्टेप में हमें पढ़ना है कंसंट्रेटेड ओर। ठीक है, कंसंट्रेटेड ओर को किस में कन्वर्ट करना है, हमें metal ऑक्साइड में कन्वर्ट करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का method. Extraction of metal from the concentrated ore. हम क्या कर रहे हैं, metal को अलग कर रहे हैं कंसंट्रेटेड ओर में से। ओके बच्चों, सो हमारा मेन चीज क्या है, कंसंट्रेटेड ओर है हमारे पास और उसको हमें कन्वर्ट करना है metal ऑक्साइड में। ये रिएक्शन आप लिख लीजिए, ये आप स्केलेटल बना लीजिए। स्केलेटल का मतलब एक ढांचा आपने बना लिया, एक आपने अलग से इसको बॉक्स में बंद करके लिख लीजिए ताकि आपको समझ में आ जाए कि आपको पढ़ना क्या है और प्रोसेस क्या करना है। ठीक है, अब हम स्टार्ट करते हैं हमारा आज का टॉपिक जो कि है कैल्सिनेशन। अब देखते हैं कैल्सिनेशन का प्रोसेस क्या कहता है।
It is a process of heating the concentrated ore. ये एक प्रोसेस है जिसमें आप कंसंट्रेटेड ओर को हीट करते हो in the absence of air. ठीक है, एयर की एब्सेंस में आप क्या करते हो, कंसंट्रेटेड ओर को हीट करते हो। इतना क्लियर है? टू कन्वर्ट कार्बोनेट और अब यहाँ पे कुछ पॉइंट्स लिखे हुए हैं बेटा, देखिए फर्स्ट हमने यहाँ पे क्या लिखा है कि ये एक प्रोसेस है जिसमें आप इसको हीट करते हो कंसंट्रेटेड ओर को, और उसको एयर की रिक्वायरमेंट नहीं होती, ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट नहीं होती, तो एयर की एब्सेंस में ये प्रोसेस होता है। ये चीज आपको याद रखनी है। ठीक है, अब देखिए फर्स्ट पॉइंट यहाँ पे लिखा है कि कैल्सिनेशन का यूज हम क्यों कर रहे हैं। It converts to convert carbonate ores, यानी कि कार्बोनेट ओर को हम किस में कन्वर्ट कर रहे हैं, मेटल ऑक्साइड में कन्वर्ट कर रहे हैं। इतना क्लियर है? यानी कि यही स्टेप अभी हमने पढ़ी है कि हम ओर को किस में कन्वर्ट कर रहे हैं, मेटल ऑक्साइड में कन्वर्ट कर रहे हैं। ठीक है, सेकेंड आप कैल्सिनेशन का यूज और कहाँ कर सकते हैं, to remove water from the hydrated ore, यानी कि पानी जो थोड़ा बहुत मॉइस्चर रह जाता है, जैसे अभी हमने जो फर्स्ट स्टेप लगाया था जिसमें हमने फिजिकल मेथड में क्या किया था, हाइड्रोलिक वॉशिंग का यूज किया था और वाटर के थ्रू हमने सारी इम्प्योरिटीज को अलग कर लिया था और जितने भी हैवी पार्टिकल्स थे वो सेटल डाउन हो गए थे। ठीक है, तो अब वहां पे क्या हुआ होगा, जो हमारा ओर है कंसंट्रेटेड ओर, उसमें थोड़ा बहुत मॉइस्चर आ गया होगा, नमी आ गई होगी, तो उस नमी को हटाने के लिए हम क्या मेथड यूज करते हैं, कैल्सिनेशन मेथड का यूज करते हैं। क्लियर है? यानी कि जो भी हाइड्रेटेड ओर है उसमें से हाइड्रेशन हटा देते हैं हम। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, to remove, uh, volatile impurities from the ore, और जो थोड़ी बहुत इम्प्योरिटीज हैं उसे हम हटाने के लिए क्या करते हैं, इस मेथड का यूज करते हैं। आगे देखते हैं मेन पॉइंट, यहाँ पे ये चीज आपको बिल्कुल अच्छे से लिख लेनी है कि ये मेथड हम यूज करते कौन से ओर्स के लिए हैं। Calcination is used for oxide ores, carbonate ores and sulphate ores, यानी कि कैल्सिनेशन का प्रोसेस आप तीन ओर्स के लिए कर सकते हो, ऑक्साइड ओर्स के लिए यूज कर सकते हो, कार्बोनेट ओर्स के लिए यूज कर सकते हो और सल्फेट ओर्स के लिए भी यूज कर सकते हो। तो मेनली हम इसी को कंसीडर करके चलते हैं कि हम कार्बोनेट ओर्स के लिए इसे यूज कर रहे हैं। ज्यादातर आपको एग्जाम्पल्स कार्बोनेट ओर्स के ही देखने को मिलेंगे। तो देखिए एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। ये हमारी रिएक्शंस है जिंक कार्बोनेट, ठीक है बच्चों, ये क्या है आपका? ये है जिंक कार्बोनेट। ठीक है, इसी तरीके से ये क्या है? कैल्शियम कार्बोनेट। ये रिएक्शन हम फर्स्ट चैप्टर में भी पढ़ चुके हैं, पढ़ा था हमने कि जब हम हीट का यूज करते हैं और उसको डिकम्पोज कर देते हैं ना, तो ये क्या है बच्चों? आपकी डिकम्पोजिशन रिएक्शन भी है। अब देखिए यहाँ पर कैल्शियम कार्बोनेट को जब आपने हीट किया तो वो कैल्शियम ऑक्साइड में कन्वर्ट हो गया और कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रोड्यूस हो गई। क्लियर है? इसी तरीके से यहाँ पे भी इस तरीके से प्रोसेस हो सकता है कि जिंक कार्बोनेट आपने और लिया और जिंक कार्बोनेट को आपने हीट प्रोवाइड की, लेकिन वहां पे ऑक्सीजन नहीं है, एयर की एब्सेंस में ये प्रोसेस हो रहा है और किस में कन्वर्ट हो गया बच्चों? ये जिंक ऑक्साइड में कन्वर्ट हो गया और कार्बन डाइऑक्साइड गैस रिलीज हो गई। तो दो रिएक्शन आपको अच्छे से समझ आ गई होगी आई होप। नेक्स्ट रिएक्शन पर मूव करते हैं। नेक्स्ट रिएक्शन है आपकी कैल्शियम कार्बोनेट के साथ यहाँ पर मैग्नीशियम कार्बोनेट भी प्रेजेंट है। तो ये पूरा एक कंपाउंड है जिसमें कैल्शियम कार्बोनेट और मैग्नीशियम कार्बोनेट दोनों ही आते हैं। ये आपका एक और है, मैंने आपको पढ़ाया था, ठीक है। तो जैसे ही अब आप इसको हीट करते हैं तो हीट करने के बाद क्या होता है, यहाँ पर कैल्शियम के ऑक्साइड बन जाते हैं, यानी कि कैल्शियम ऑक्साइड बन जाता है, मैग्नीशियम ऑक्साइड बन जाता है और CO2 गैस रिलीज हो जाती है। तो ओवरऑल देखिए, जब आप कैल्सिनेशन का प्रोसेस कर रहे हैं तो आप एक, आपको एक चीज याद रखनी है कि आपको उसमें एयर की एब्सेंस लेनी है, यहाँ पे आपको ऑक्सीजन नहीं लेना है। साथ ही में आप ये बोल सकते हो कि हाँ, हम इसका यूज कार्बोनेट ओर्स के लिए करते हैं। तो दो पॉइंट तो आपके ये हो गए, क्योंकि अगर आपको डिफरेंस लिखना है तो आप ऐसे लिख सकते हो। साथ ही आप ऐसे लिख सकते हो कि यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रोड्यूस होती है जब आप ये रिएक्शन करवाते हो। क्लियर है? और आप यहाँ पे हीटिंग करते हो। इतना क्लियर है? तो आज का हमारा ये कैल्सिनेशन फर्स्ट टॉपिक कंप्लीट हो गया है। नेक्स्ट टॉपिक की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं क्या है। नेक्स्ट टॉपिक है आपका रोस्टिंग। ठीक है, तो रोस्टिंग में भी हम यही मेथड लगा रहे हैं, हम कंसंट्रेटेड ओर को किस में कन्वर्ट कर रहे हैं, मेटल ऑक्साइड में। पहले हमारे पास जो सल्फाइड ओर है, जो कार्बोनेट ओर है, उसे हमें किस में कन्वर्ट करना है, उसे हमें मेटल ऑक्साइड में कन्वर्ट करना है बच्चों। और जब वो मेटल ऑक्साइड आपको मिल जाएगा तब फिर आपको उसको रिड्यूस करना है। क्लियर है इतना? ओके। देखिए रोस्टिंग, रोस्टिंग एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें आप कंसंट्रेटेड ओर को स्ट्रांगली हीट करते हो, बहुत ज़्यादा हीट प्रोवाइड करते हो और वहाँ पे आपको एयर की प्रेजेंस रखनी होती है, है ना। तो कैल्सिनेशन इसका जस्ट अपोजिट हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, हीट तो यहाँ पे भी आपको करना है लेकिन एयर की प्रेजेंस रखनी है। क्लियर है। अब देखिए मेन पॉइंट यहाँ पर भी दिया हुआ है कि ये कौन से ओर्स के लिए यूज किया जाता है। तो ये सल्फाइड ओर्स के लिए यूज किया जाता है और हैलाइड ओर्स के लिए यूज किया जाता है। इतना क्लियर है। देखिए सल्फाइड ओर्स और हैलाइड ओर्स के लिए हम इस मेथड का यूज करते हैं रोस्टिंग का। एग्जाम्पल्स देख लेते हैं, लेकिन उससे पहले कुछ चार पॉइंट यहाँ पे मैंने मेंशन किए हैं। देखिए roasting process is used for the following changes. अब देखिए यहाँ पे कुछ फॉलोइंग चेंजेस हो रहे हैं, तीन पॉइंट यहाँ पे दिए हुए हैं। Ores undergo oxidation, ores undergo oxidation to their oxides. यहाँ पे ऑक्सीडेशन होता है, मॉइस्चर यहाँ पे रिमूव हो जाता है, moisture is removed. Volatile impurities are removed, और जितनी भी वॉलेटाइल इम्प्योरिटीज हैं वो भी रिमूव हो जाती हैं। क्लियर है इतना? अब रिएक्शन पर आ जाते हैं। तो यहाँ पर तीन रिएक्शन आपको दे रखी है। देखिए वहां पे क्या था, जो कैल्सिनेशन का प्रोसेस था उसमें हमने कार्बोनेट के यहाँ पे ओर्स लिए थे। यहाँ पे हमें कौन से ओर्स लेने हैं, सल्फाइड ओर्स लेते हैं या फिर आप हैलाइड ओर्स को भी ले सकते हैं। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे जिंक सल्फाइड लिया है, ठीक है, ये है आपका जिंक सल्फाइड। ठीक, अब जिंक सल्फाइड को जब आप ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करवाते हो तो यहाँ पर क्या बनता है, जिंक ऑक्साइड बनता है और SO2 gas, sulphur dioxide gas produce होती है। ठीक है, इसी तरीके से अब यहाँ पे कॉपर का आपने कोई और लिया है, ये क्या है, कॉपर का ओर है। अब जब आप कॉपर के ओर को, अब देखिए यहाँ पे आयरन भी प्रेजेंट है, है ना, लेकिन हमें क्या करना है, इसे हम कॉपर का ओर कह रहे हैं क्योंकि इसमें कॉपर की कंसंट्रेशन ज्यादा है। तो कॉपर, आयरन और सल्फर तीनों ही एलिमेंट्स इसमें प्रेजेंट है। ऑक्सीजन की प्रेजेंस में जब आपने इसको हीट किया तो ये कन्वर्ट हो गया कॉपर ऑक्साइड में, आयरन ऑक्साइड में और सल्फर डाइऑक्साइड गैस प्रोड्यूस हो गई। इसी तरीके से यहाँ पे H G S mercury sulphide है, मरकरी सल्फाइड भी एक सल्फाइड ओर है।
इसी तरीके से ये भी कार्बन का, सॉरी कॉपर का एक सल्फाइड ओर था, इसी तरीके से ये भी एक मरकरी का सल्फाइड ओर है। मरकरी के सल्फाइड ओर को जब आपने ऑक्सीजन की प्रेजेंस में हीट किया, स्ट्रांगली हीट किया, तो ये किसमें कन्वर्ट हो गया? मरकरी ऑक्साइड में कन्वर्ट हो गया और सल्फर डाइऑक्साइड गैस प्रोड्यूस हो गई। तो बच्चों अब आपको रिएक्शन तो समझ में आने लग गई होगी, क्योंकि हमने अभी तक दो चैप्टर कंप्लीट कर लिए हैं। आपको पता है कि रिएक्टेंट्स आप लेफ्ट हैंड साइड पे लिखते हो, प्रोडक्ट्स राइट हैंड साइड पे लिखते हो। ओके, आपको प्रोडक्ट्स याद करने ही पड़ेंगे बेटा, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, दो प्रोसेस मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ। दैट मीन्स कि कैल्सिनेशन और रोस्टिंग दोनों ही प्रोसेस से हमने मेटल ऑक्साइड का फॉर्मेशन कर लिया। ये नेक्स्ट स्टेप देखते हैं क्या है, extraction of metal from metal oxide. अभी हमने मेटल ऑक्साइड बना लिया था, अब हमें उसे क्या बनाना है, उसको हमें रिड्यूस करना है। किसमें बेटा? उसको हमें रिड्यूस करना है क्रूड ओर में, हमें उसको अलग करना है। क्रूड ओर का मतलब कि अभी भी उसमें थोड़ी बहुत इम्प्योरिटी प्रेजेंट है, लेकिन हाँ आप ऑक्साइड में से मेटल को अलग कर दोगे, ठीक है। यानी कि इस प्रोसेस में हम क्या कर रहे हैं, हमारे पास कैल्सिनेशन और रोस्टिंग के मेथड से मेटल ऑक्साइड आ चुका है। अब मेटल ऑक्साइड में से हम क्या अलग कर रहे हैं, मेटल को अलग कर रहे हैं बाय रिडक्शन, ठीक है। तो हम रिडक्शन का प्रोसेस स्टार्ट कर रहे हैं। रिडक्शन के प्रोसेस में क्या हो रहा है बच्चों, metal oxide formed after calcination और रोस्टिंग, यानी कि जो मेटल ऑक्साइड बना है इन दो प्रोसेस के बाद उसे आप क्या कर रहे हो, रिड्यूस कर रहे हो, यानी कि मेटल का आप रिडक्शन कर रहे हो। The method used for reduction of metal oxide depend upon the nature and chemical activity of the metal. अब डिपेंड करता है कि मेटल की रिएक्टिविटी कैसी है, मेटल हाईली रिएक्टिव है, लेस रिएक्टिव है, स्लाइटली रिएक्टिव है, और मेटल की नेचर कैसी है, मेटल मैग्नेटिक है या फिर नॉर्मल मेटल है या फिर हाईली रिएक्टिव मेटल है जो एकदम एनवायरनमेंट में जाते ही रिएक्ट कर जाएगा, ब्लास्ट कर देगा, ठीक है। तो डिपेंड करता है कि केमिकल की नेचर कैसी है, जो आपने मेटल लिया है, मेटल और उसकी नेचर कैसी है, ठीक है। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। The metals can be grouped into the following three categories on the basis of their reactivity. अब रिएक्टिविटी के बेसिस पे हम पढ़ेंगे कि रिडक्शन आपको कैसे करना है। तो फर्स्ट स्टेप है आपका, फर्स्ट ग्रुप है Metals of reactivity low reactivity, metals of low reactivity यानी कि जो रिएक्टिविटी है उसमें सबसे नीचे जो एलिमेंट्स आए, आते हैं, पाए जाते हैं, उन्हें आप क्या कहते हो? लो रिएक्टिविटी वाले मेटल्स कहते हो। नेक्स्ट है आपका मेटल्स ऑफ मीडियम रिएक्टिविटी, यानी कि ऐसे मेटल्स जिनकी रिएक्टिविटी मीडियम है, जो स्लाइटली रिएक्टिव है। नेक्स्ट है आपका मेटल्स ऑफ हाई रिएक्टिविटी, यानी कि जिनकी रिएक्टिविटी बहुत ज़्यादा है, जैसे सोडियम, पोटेशियम, ठीक है, लिथियम, ऐसे एलिमेंट्स। अब देखते हैं नेक्स्ट सेल्फ रिडक्शन। तो ये हमारा फर्स्ट मेथड है सेल्फ रिडक्शन। जो मैंने आपको फ्लो चार्ट समझाया था पूरा, उस फ्लो चार्ट में, अ, राइट हैंड साइड पर इस तरीके से दिया हुआ था, क्या दिया हुआ था? सेल्फ रिडक्शन, ठीक। अब सेल्फ रिडक्शन क्या होता है? Metals that are low in reactivity, ठीक है, यानी कि ऐसे मेटल्स जो कि रिएक्टिविटी सीरीज में सबसे नीचे आते हैं आर वेरी लेस रिएक्टिव, उनकी रिएक्टिविटी बहुत कम होती है। The oxides of these metals, तो उन मेटल्स के बच्चों जो ऑक्साइड्स बनते हैं वो रिड्यूस हो जाते हैं सिर्फ हीटिंग के प्रोसेस से, यानी कि जिनकी रिएक्टिविटी कम है मेटल्स की, अगर आप उनको थोड़ा सा हीट कर दोगे तो वो उसी से रिड्यूस हो जाएंगे, ठीक है। Metals like copper and mercury, metals like copper and mercury are comparatively more reactive as compared to gold and silver, यानी कि सिल्वर और गोल्ड के कंपैरिजन में अगर हम देखें तो कॉपर और मरकरी थोड़े से ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं, होते तो वो डाउनवर्ड ही है रिएक्टिविटी सीरीज में, लेकिन थोड़े से ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं गोल्ड और सिल्वर के कंपैरिजन में। तो यहाँ पे मैं आपको एग्जाम्पल समझा रही हूँ और ये एग्जाम्पल आपको याद भी रखना है क्योंकि ये आपके लिए इम्पोर्टेंट है, ठीक है। एग्जाम्पल क्या है आपका? The ore of mercury. Mercury के ओर को क्या कहते हैं? सिनाबार कहते हैं। ये मैं आपको प्रीवियस लेक्चर में बहुत अच्छे से पढ़ा चुकी हूँ। सिनाबार का मैंने आपको डायग्राम भी दिखाया था, रेडिश कलर का जो ओर होता है उसे कहते हैं सिनाबार, हाइड्रोजन सल्फाइड कंपाउंड है, ठीक है। तो ये किसका ओर है? मरकरी का ओर है। इतना क्लियर है? अब देखिए, while that of copper is, जबकि जो कॉपर का ओर होता है बच्चों वो क्या होता है? कॉपर ग्लैंस। कॉपर के ओर को का, क्या कहा जाता है? कॉपर ग्लैंस कहा जाता है, यानी कि क्या होता है? कॉपर सल्फाइड ओर होता है। Both are converted to the metallic form, दोनों को ही आप मेटेलिक फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हो सिर्फ हीटिंग का प्रोसेस करके, यानी कि सिर्फ उनको हीट करके ही आप क्या कर सकते हो, उन्हें रिड्यूस कर सकते हो और मेटल अलग कर सकते हो। तो सबसे पहले देखते हैं कॉपर सल्फाइड, जो आपका कॉपर ग्लैंस है, देखिए कॉपर ग्लैंस जिसको आप कहते हो Cu2S, ठीक है, Cu2S solid form में है, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में ये रिएक्शन हो रही है और आप रोस्टिंग का प्रोसेस कर रहे हो। देखिए रोस्टिंग के प्रोसेस में क्या हो रहा था, रोस्टिंग के प्रोसेस में आप ओर को हीट कर रहे थे लेकिन ऑक्सीजन की प्रेजेंस में हीट कर रहे थे, ठीक है, और उससे आपको क्या मिल रहा था, ऑक्साइड मिल रहा था, यानी कि मेटल ऑक्साइड। तो यहाँ पे क्या बन गया बच्चों, ये कॉपर ऑक्साइड, ठीक है, कॉपर ऑक्साइड का फॉर्मेशन यहाँ पे हो गया। और यहाँ पर सल्फर डाइऑक्साइड यहाँ ऊपर लिख देती हूँ मैं, सल्फर डाइऑक्साइड गैस रिड्यूस हो गई, प्रोड्यूस हो गई, ठीक है, ये रिलीज हो गई गैस। और यहाँ पे क्या बन गया बच्चों, कॉपर ऑक्साइड का फॉर्मेशन हो गया। अब देखिए कॉपर ऑक्साइड का फॉर्मेशन तो आपने कर लिया, सेकंड स्टेप हमारी मेन है, क्योंकि सेकंड स्टेप में क्या कर रहे हैं हम, मेटल को अलग कर रहे हैं। अब देखिए यहाँ पे क्या होता है कि जब भी इसको, अ, हीट किया जाता है तो जो बचा हुआ कॉपर सल्फाइड होता है बच्चों, जो बचा हुआ कॉपर ग्लैंस होता है, उसके साथ ये कॉपर ऑक्साइड अपने आप रिएक्ट कर जाता है और रिएक्ट करके रिड्यूस हो जाता है और हमें मिल जाता है कॉपर। कॉपर मेटल हमें मिल जाता है और सल्फर डाइऑक्साइड गैस प्रोड्यूस हो जाती है। क्लियर है, ये अच्छे से समझ आ गया आपको। अब देखिए यहाँ पे ये सल्फाइड और था, इसलिए यहाँ पे सल्फर जो है वो ऑक्सीजन के साथ कंबाइन हुआ और सल्फर डाइऑक्साइड गैस प्रोड्यूस हुई। अब हमने जो कैल्सिनेशन पढ़ा था उसमें कार्बोनेट था, इसलिए वहाँ पे CO2 gas produce हुई थी। और यहाँ पर क्या हो रहा है फर्स्ट स्टेप में, सबसे पहले आपके पास कॉपर ग्लैंस था, फिर आपने रोस्टिंग का प्रोसेस किया तो आपको कॉपर ऑक्साइड मिला। फिर कॉपर ऑक्साइड की रिएक्शन दोबारा किससे हुई है, यहाँ पे कॉपर ग्लैंस से ही हुई है, ये अपने आप रिएक्ट कर गया, ठीक है। रिएक्ट करने के बाद क्या बना, यहाँ पे कॉपर मेटल आपको फाइनली मिल गया, जो कि हमारा क्या है, क्रूड ओर है, ठीक है। और कौन सी गैस प्रोड्यूस हुई यहाँ पे, सल्फर डाइऑक्साइड गैस का प्रोडक्शन हुआ, गैस रिलीज हो गई। नेक्स्ट प्रोसेस देखते हैं कि नेक्स्ट रिडक्शन कैसे होता है। तो नेक्स्ट है बाय हीटिंग। हीटिंग करके आप रिडक्शन कर सकते हो। जो लो रिएक्टिविटी के मेटल्स होते हैं, जो आपके लो रिएक्टिविटी के मेटल्स होते हैं, जिनकी रिएक्टिविटी कम होती है, आर वेरी लेस रिएक्टिव, बहुत कम रिएक्टिव होते हैं और सिंपली वो हीट करने से ही रिड्यूस हो जाते हैं, जैसे कि यहाँ पे मरकरी सल्फाइड।
ठीक है बच्चों, मरकरी सल्फाइड को जब आप ऑक्सीजन के प्रेजेंस में रोस्टिंग का प्रोसेस लगा के हीट करोगे, स्ट्रांगली हीट करोगे, तो आपको यहाँ पे क्या मिल जाएगा? मरकरी ऑक्साइड। ठीक है बच्चों, ये आपका क्या है? मरकरी ऑक्साइड है। और यहाँ पे क्या प्रोड्यूस हुई? सल्फर डाइऑक्साइड गैस प्रोड्यूस हुई। ठीक है, गैस मैंने यहाँ लिख दिया, सल्फर डाइऑक्साइड गैस यहाँ पे प्रोड्यूस हो गई। तो ये फर्स्ट मेथड तो हमें आप पता चली गया था, हमने रोस्टिंग के प्रोसेस में ये पढ़ लिया था। नेक्स्ट स्टेप आपकी मेन है, जो नेक्स्ट रिएक्शन है, यहाँ पे आपके पास है सल मरकरी ऑक्साइड। क्या है बच्चों? मरकरी ऑक्साइड। तो मरकरी ऑक्साइड को जब आप एक बार और हीट करोगे तो फाइनली आपको मरकरी मिल जाएगी, जो कि लिक्विड फॉर्म में आपको मिलेगी। ठीक है, मरकरी आपको यहाँ पे मिल जाएगी और साथ ही यहाँ पर ऑक्सीजन गैस प्रोड्यूस होगी। ठीक है बच्चों, तो ये आपकी ऑक्सीजन गैस प्रोड्यूस हो गई। ओवरऑल दोनों रिएक्शंस में हमने क्या पढ़ा, ऐसे ही सल्फर में पढ़ा, लेकिन जो आपका कॉपर सल्फाइड था वो किससे रिएक्ट कर गया था? कॉपर ऑक्साइड से फिर से रिएक्ट कर गया था और वहां पे कॉपर का मेटल अलग हो गया। लेकिन यहाँ पे इस प्रोसेस में क्या हो रहा है, आपको सिर्फ हीटिंग करनी पड़ी। यहाँ पे हीट करके आपने मरकरी ऑक्साइड को किस में कन्वर्ट कर दिया, मरकरी लिक्विड में कन्वर्ट कर दिया और ऑक्सीजन गैस प्रोड्यूस हुई। ठीक है, देखिए जब यहाँ पर जो गैसेस रिलीज होती हैं वो डिपेंड करता है कि रिएक्टेंट आपने क्या लिया है। जैसे कि यहाँ पे S यानी कि सल्फर प्रेजेंट था, तो कौन सी गैस प्रोड्यूस हुई? सल्फर डाइऑक्साइड गैस प्रोड्यूस हुई। यहाँ पर सिर्फ ऑक्सीजन प्रेजेंट था, तो यहाँ पर कौन सी गैस प्रोड्यूस हुई? ऑक्सीजन गैस प्रोड्यूस हुई। तो अभी क्या ये बैलेंस्ड है? नहीं है, तो यहाँ पे दो ऑक्सीजन है लेकिन यहाँ पर एक ही ऑक्सीजन है, तो आप यहाँ पे टू पुट करेंगे। ठीक है, क्या पुट करेंगे यहाँ पे? टू। तो अब देखिए मरकरी भी यहाँ पे टू टाइम्स हो गया, तो यहाँ पे भी आप टू लिख देंगे। क्लियर है? इसी तरीके से यहाँ पर मरकरी वन टाइम है, यहाँ पर भी वन टाइम है, लेकिन यहाँ पे देखिए सल्फर, अगर आप देखिए यहाँ पे मैंने S O two, S O two के आगे टू लिखा हुआ है, तो फिर आपको यहाँ पे भी क्या लिखना पड़ेगा, टू लिखना पड़ेगा, और यहाँ पर भी क्या जाएगा आपका टू आ जाएगा। ठीक है, तो मरकरी भी लेफ्ट हैंड साइड पर टू है, यहाँ पर भी टू है राइट हैंड साइड पर, सल्फर भी यहाँ पर टू है और राइट हैंड साइड पर भी सल्फर कितने हैं बच्चों, दो। ठीक है, और अगर हम ऑक्सीजन की बात करें तो सिक्स यहाँ पर है और देखिए ऑक्सीजन फोर यहाँ पर है और टू यहाँ पर है, तो कितने ऑक्सीजन हो गए दोनों साइड्स पर, सिक्स ऑक्सीजन हो गए। तो बैलेंस करना तो मैंने आपको फर्स्ट चैप्टर में बहुत अच्छे से सिखाया है, आई होप आपने सारे लेक्चर्स देखे हैं। ठीक है, नेक्स्ट हमारा रिडक्शन देखते हैं हम कि नेक्स्ट प्रोसेस क्या है रिडक्शन का। अब हम यूज करेंगे रिड्यूसिंग एजेंट्स का। ठीक है, और इस प्रोसेस को कहते हैं स्मेल्टिंग। आप स्टार मार्क कर लीजिए और इसको लिख लीजिए, इंपॉर्टेंट है ये कि स्मेल्टिंग क्या होता है और रिड्यूसिंग एजेंट्स का यूज करके आप किस तरीके से मेटल ऑक्साइड को मेटल में कन्वर्ट करते हो। The metals in the middle in the reactivity series, यानी कि रिएक्टिविटी सीरीज में जो मेटल्स मिड में आते हैं, जो स्लाइटली रिएक्टिव होते हैं, ना बहुत ज्यादा रिएक्टिव है ना बहुत कम रिएक्टिव है, तो आप उन्हें हीटिंग से रिड्यूस नहीं कर सकते हो, can not be reduce by heating. सिर्फ हीटिंग के प्रोसेस से आप उनको रिड्यूस नहीं कर सकते हो, तो फिर आप उनको केमिकल एजेंट्स के थ्रू रिड्यूस करोगे। और वो सारे केमिकल एजेंट्स कौन-कौन से हैं, कार्बन, कार्बन मोनोऑक्साइड, एल्यूमिनियम और हाइड्रोजन। ठीक है, तो ये आपके चारों रिड्यूसिंग एजेंट हैं। वन बाय वन मैं आपको सारी रिएक्शंस एक्सप्लेन करती हूँ। देखिए यहाँ पर सबसे पहले हमने कार्बन रिड्यूसिंग एजेंट लिया है, तो रिड्यूसिंग एजेंट क्या है यहाँ पे, कार्बन। आर ए से मैं इसको शो कर रही हूँ। रिड्यूसिंग एजेंट क्या है, कार्बन है बच्चों। ठीक है, अब रिड्यूसिंग एजेंट कार्बन के साथ हमने किसको रिएक्ट करवाया है, मेटेलिक ऑक्साइड को रिएक्ट करवाया है। ऑब्वियसली हम मेटेलिक ऑक्साइड ही लेंगे, क्यों, क्योंकि हमें क्या करना है, रिडक्शन का प्रोसेस करके मेटल को अलग करना है। क्लियर है? तो देखिए यहाँ पे जिंक ऑक्साइड की रिएक्शन कार्बन के साथ करवाई है, तो जैसे ही हीट किया तो ये क्या बन गया, जिंक मेटल अलग हो गया और कार्बन मोनोऑक्साइड गैस प्रोड्यूस हुई। इसी तरीके से लेड ऑक्साइड, तो यहाँ पे मैं लिख देती हूँ जिंक ऑक्साइड, लेड ऑक्साइड। ठीक है बच्चों, और ये है आपका आयरन ऑक्साइड यहाँ पे हमने लिया है। ठीक है, आयरन ऑक्साइड का यूज यहाँ पे हमने किया है। तो तीनों ही रिएक्शन में हमने ऑक्साइड्स लिए हैं और ऑक्साइड्स का यूज करके हमने कार्बन डाइऑक्साइड, सॉरी कार्बन का यूज किया है। कार्बन क्या है यहाँ पे? रिड्यूसिंग एजेंट है और रिड्यूसिंग एजेंट की हेल्प से हमने मेटल्स को अलग कर लिया है। और कौन सी गैस प्रोड्यूस हुई है यहाँ पे? कार्बन मोनोऑक्साइड गैस प्रोड्यूस हुई है, जो कि एक पॉइजनस गैस है, आपको हार्म पहुंचा सकती है। तो ये जो रिएक्शंस है, इन रिएक्शंस की बजाय यहाँ पर जो रिएक्शन लिखी हुई है ये ज्यादा सही है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे कौन सी गैस प्रोड्यूस हो रही है? देखो कार्बन मोनोऑक्साइड गैस का प्रोडक्शन यहाँ पे हो रहा है, जो कि आपके लिए हार्मफुल है। लेकिन यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रोड्यूस हो रही है, जो कि लेस हार्मफुल है। ठीक है, तो आपको कौन से रिड्यूसिंग एजेंट का यूज करना चाहिए? फिर आपको कार्बन मोनोऑक्साइड का यूज करना चाहिए, क्योंकि अगर आप कार्बन का यूज करेंगे तो कार्बन मोनोऑक्साइड गैस प्रोड्यूस हो जाएगी। लेकिन अगर आप रिड्यूसिंग एजेंट ही कार्बन मोनोऑक्साइड ले लेंगे तो यहाँ पे कौन सी गैस प्रोड्यूस होगी बच्चों? कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रोड्यूस होगी। तो यहाँ पर हमने और तो सेम ही लिए हैं, जिंक ऑक्साइड, लेड ऑक्साइड और आयरन ऑक्साइड, इन सबको हमने किसके साथ रिएक्ट करवाया है? कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ रिएक्ट करवाया है, हीट किया है और मेटल्स को अलग कर लिया, जिंक, लेड एंड आयरन। और कौन सी गैस प्रोड्यूस हो गई? कार्बन डाइऑक्साइड गैस यहाँ पे प्रोड्यूस हो गई। इतना क्लियर है बच्चों आप सबको? ओके, हम अभी तक हम तीन मेथड्स पढ़ चुके हैं रिड्यूसिंग के लिए, अब हम फोर्थ मेथड पढ़ेंगे। एग्जाम्पल है, अब देखिए यहाँ पे हम एल्यूमिनियम का यूज करेंगे रिड्यूसिंग एजेंट। ठीक है, तो यहाँ पे हम Metal को रिड्यूस करेंगे by aluminium reducing agent. Reducing agent जो है आपका एल्यूमिनियम है। Aluminium is an expensive reducing agent, ये थोड़ा सा एक्सपेंसिव रिड्यूसिंग एजेंट होता है। Reduction of metal oxide with aluminium is known as aluminothermy. ये आप जरूर याद रखेंगे बच्चों, इसे आप अलग से मेंशन कर लीजिए कि एल्यूमिनियम जो रिड्यूसिंग एजेंट है, उस रिड्यूसिंग एजेंट का यूज करके आप जब रिडक्शन करते हो तो क्या होता है, आप उसे क्या कहते हो, थर्माइट प्रोसेस कहते हो या फिर आप उसको एल्यूमिनोथर्मी कहते हो। तो एल्यूमिनोथर्मिक रिएक्शन एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन है जिसमें हीट बहुत ज्यादा रिलीज हो रही है, बहुत ज्यादा। The process is industrially useful, ये प्रोसेस इंडस्ट्रियली यूजफुल है for the production of alloys of iron, iron के अलॉयज बनाने के लिए। It is also used to fill the cracks in the railway tracks. Railway tracks में जब कहीं किसी पटरी पर क्रैक आ जाता है तो उस क्रैक को फिलअप करने के लिए क्या किया जाता है, उस क्रैक को फिलअप करने के लिए थर्माइट प्रोसेस किया जाता है। ठीक है, तो ये आपकी कुछ रिएक्शंस हैं। उससे पहले हम ये प्रोसेस देख लेते हैं। देखिए आपकी ये रेलवे ट्रैक है और यहाँ पर क्या हो रहा है, इसमें क्रैक आ चुका है। तो यहाँ पे हम एल्यूमिनियम का यूज करके ये प्रोसेस कर रहे हैं।
कितनी ज्यादा एक्सोथर्मिक ये रिएक्शन हो रही है, इसे कहते हैं थर्माइट वेल्डिंग, यानी कि हम एल्यूमिनियम का यूज करके वेल्डिंग का प्रोसेस कर रहे हैं, वहां पे उसको फिल अप कर रहे हैं गैप को। ठीक है बच्चों, अब देखिए यहाँ पे रिएक्शंस देख लेते हैं। मैग्नीज, मैग्नीज ऑक्साइड, कौन सा हमने और लिया है? मैग्नीज ऑक्साइड। ओके, तो मैग्नीज ऑक्साइड की रिएक्शन हमने करवाई है एल्यूमिनियम रिड्यूसिंग एजेंट के साथ और आपको metal मिल गया है मैग्नीज, साथ ही यहाँ पे एल्यूमिनियम ऑक्साइड का प्रोडक्शन हुआ है। ठीक है, किसका प्रोडक्शन हुआ है? एल्यूमिनियम ऑक्साइड का प्रोडक्शन हुआ है और बहुत ही ज्यादा हीट रिलीज हुई है। तो इसी तरीके से यहाँ पर क्रोमियम ऑक्साइड, आयरन ऑक्साइड और जिंक ऑक्साइड में भी ये सब मेटेलिक ऑक्साइड्स हैं, यानी कि ये कंसंट्रेटेड आपने और से क्या बना लिया था? Metal ऑक्साइड बना लिया था। और Metal ऑक्साइड की रिएक्शन किसके साथ करवाई है हमने? एल्यूमिनियम रिड्यूसिंग एजेंट के साथ करवाई है। और फाइनली हमें क्या मिल गया है बच्चों? क्रूड Metal मिल गया है, यानी कि क्रूड ओर मिल गया है। ठीक है, और उसमें से हमने, अ, रिड्यूसिंग एजेंट्स का यूज करके Metal को अलग करके और यहाँ पे क्या फॉर्मेशन हो रहा है? एल्यूमिनियम ऑक्साइड का फॉर्मेशन हो रहा है। यहाँ पे भी एल्यूमिनियम ऑक्साइड का फॉर्मेशन हो रहा है। देखिए लास्ट वाली जो रिएक्शन है बच्चों, उसमें हमने हाइड्रोजन गैस का यूज किया है, तो मैं यहाँ लिख देती हूँ। तो लास्ट जो आपकी रिएक्शन है वो हमने फोर्थ वाला रिड्यूसिंग एजेंट लिया है हाइड्रोजन गैस, और उसका यूज करके हमने जिंक ऑक्साइड को रिड्यूस किया है। तो जिंक ऑक्साइड बच्चों किसमें कन्वर्ट हो गया? जिंक में कन्वर्ट हो गया और वाटर का फॉर्मेशन हो गया। तो लास्ट रिएक्शन बस अलग है, बाकी तीनों रिएक्शंस में हमने एल्यूमिनियम ही यूज किया है और तीनों रिएक्शन में एल्यूमिनियम का यूज करके जो प्रोडक्ट बन रहा है वो क्या बन रहा है? एल्यूमिनियम ऑक्साइड बन रहा है, साथ ही आपका Metal बन रहा है और बहुत ही ज्यादा हीट रिलीज हो रही है। ये एग्जाम्पल आपको याद रखना है बच्चों, सभी को याद रह जाएगा कि हम थर्माइट प्रोसेस का यूज करते हैं जो रेलवे ट्रैक्स होती हैं उसको वेल्ड करने के लिए, वेल्डिंग करने के लिए। नेक्स्ट है हमारा इलेक्ट्रोलाइसिस। ये लास्ट रिडक्शन प्रोसेस है आज का सेकेंड स्टेप का। अब देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, हमने सॉल्यूशन लिया, ठीक है, NaCl का मान लीजिए हमने NaCl का लिक्विड फॉर्म में मोल्टन स्टेट में हमने NaCl को ले लिया, ठीक है, यहाँ पे हमने दो इलेक्ट्रोड्स को लगाया और क्या किया है, सर्किट को कंप्लीट कर दिया है। तो ये बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल है और ये नेगेटिव टर्मिनल है। तो इसे आप क्या कहोगे, पॉजिटिव टर्मिनल को एनोड कहोगे, और इसे आप क्या कहोगे बच्चों, कैथोड।
क्लियर है? अब देखिए, क्योंकि आपका NaCl का लिक्विड फॉर्म में सॉल्यूशन लिया है हमने, तो देखिए यहाँ पे क्लोरीन के जितने भी यहाँ पे पार्टिकल्स थे, क्लोरीन के आयंस जो थे, ठीक है, वो सब किस साइड आ गए? प्लस वाले चार्ज की तरफ, यानी कि इस वाले इलेक्ट्रोड पर कौन सा चार्ज था? प्लस चार्ज था। तो सारे जो भी नेगेटिव आयंस थे वो सब इसकी तरफ अट्रैक्ट हो गए, ठीक है। जितने भी इस साइड में Cl minus थे वो सब किधर आ गए? इस साइड आ गए, ठीक है। और जितने भी Na plus होंगे वो सब कहाँ मूव हो जाएंगे? इस साइड मूव हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि कैथोड पर कौन सा चार्ज है? नेगेटिव चार्ज है, और नेगेटिव चार्ज किसे अट्रैक्ट करेगा? पॉजिटिव को अट्रैक्ट करेगा, ठीक है बच्चों, इतना क्लियर है। अब देखते हैं एग्जाम्पल। एग्जाम्पल यही है आपका कि एक्सट्रैक्शन ऑफ सोडियम, यानी कि सोडियम मेटल का एक्सट्रैक्शन जब आप कर रहे हैं किससे? मॉल्टन स्टेट से, NaCl की मॉल्टन स्टेट यानी कि पिघली हुई अवस्था, फ्यूज्ड फॉर्म आपने ली है, ठीक है। तो वहां पे डिपॉजिट हो जाएगा मेटल कहाँ पे? कैथोड साइड पे, तो यानी कि जो Na है वो सारा आपको कैथोड साइड पर जमा मिलेगा, यानी कि यहाँ पे सारा क्या जमा हो जाएगा? Na, ठीक है, सोडियम। और जो आपको क्लोरीन गैस मिलेगी वो कहाँ मिलेगी बच्चों? आपको एनोड पे मिलेगी। क्यों? क्योंकि क्लोरीन पर नेगेटिव चार्ज है और वो किस तरफ अट्रैक्ट होगी? पॉजिटिव चार्ज की तरफ अट्रैक्ट होगी। केमिकल रिएक्शन हमारी कुछ इस तरीके से होगी। NaCl sodium chloride molten state में लेंगे हम, इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करेंगे, सोडियम मेटल अलग हो जाएगा और क्लोरीन गैस प्रोड्यूस हो जाएगी। क्लियर है? ओके, तो यहाँ पे आप देख लीजिए, यहाँ पे आपने क्या लिया था? Molten sodium chloride, molten sodium chloride आपने यहाँ पे लिया था, ठीक है। पहले से ही वो पिघली हुई अवस्था में होना चाहिए, अदरवाइज उसमें से करंट फ्लो नहीं हो पाएगी। क्लियर है? देखते हैं क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या कहता है? Which chemical process is used for obtaining metal from its oxide? कौन सा केमिकल प्रोसेस आप यूज करते हैं? जस्ट अभी हमने पढ़ा है बच्चों, जस्ट मैंने अभी आपको प्रोसेस पढ़ा है रिडक्शन का प्रोसेस, ठीक है। तो हम रिडक्शन का यूज करते हैं किसके लिए? मेटल को ऑब्टेन करने के लिए, ठीक है। In this process metal reduce, metal reduce हो जाता है। किससे रिड्यूस करते हो आप? रिड्यूसिंग एजेंट का यूज करके आप मेटल को रिड्यूस कर सकते हो। तो ये आपकी रिएक्शंस थी जो भी मैंने आपको पढ़ाई थी। यहाँ पे हमने जिंक ऑक्साइड का यूज किया है, जिंक ऑक्साइड आपका और है जिसको रिएक्ट करवाया है मैंने कार्बन के साथ और कार्बन मोनोऑक्साइड गैस प्रोड्यूस हुई है। कार्बन मोनोऑक्साइड गैस का प्रोडक्शन हुआ है। यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड गैस का प्रोडक्शन हुआ है, ठीक है। और ये रिएक्शन जस्ट अभी हम पढ़ के चुके हैं आयरन ऑक्साइड वाली, ठीक है। यहाँ पे भी हमने सेम ही लिया है, जिंक का, जिंक ऑक्साइड ही लिया है। यहाँ पे हमने आयरन ऑक्साइड लिया है। ओके बच्चों, यहाँ पे भी हमने जिंक ऑक्साइड ही लिया है, ठीक। तो अब आयरन ऑक्साइड की रिएक्शन एल्यूमिनियम के साथ करवाई है। एल्यूमिनियम भी एक बहुत अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट है, तो यहाँ पर आयरन अलग हो गया, एल्यूमिनियम ऑक्साइड का फॉर्मेशन हो गया और हीट रिलीज हो गई। ये रिएक्शन कहाँ होती है बच्चों? रेलवे ट्रैक को फिलअप्स करने में यूज होती है ये रिएक्शन, ठीक है। जिंक ऑक्साइड, यहाँ पे भी हमने जिंक ऑक्साइड ही लिया है और, ठीक है। तो बच्चों आपको ये रिड्यूसिंग एजेंट और उनके साथ ये रिएक्शंस लर्न करनी है। आई होप आप अच्छे से लर्न करेंगे क्योंकि मैंने आपको सारे रिड्यूसिंग एजेंट्स पढ़ाए हैं, ऑलमोस्ट हमने पढ़ लिए हैं कार्बन, कार्बन मोनोऑक्साइड और एल्यूमिनियम, ठीक है। तो अभी आपके टेंथ लेवल के अकॉर्डिंग इतना सफिशिएंट है। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? वैसे मैंने आपको काफी अच्छे से एक्सप्लेन किया है क्योंकि मैं ये चाहती हूँ कि आपका फाउंडेशन बेस बिल्कुल क्लियर रहे, आपको ट्वेल्थ क्लास में बिल्कुल भी प्रॉब्लम ना आए, इसलिए मैंने आपको थोड़ा सा डीप में पढ़ाया है, सारे टॉपिक्स मैंने आपको क्लियर किए हैं, अच्छे से पढ़ा है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कहता है कि give reason why copper is use to make hot water tank and not steel. Copper का ही यूज क्यों करते हैं हम हॉट वाटर टैंक्स को बनाने के लिए? तो कॉपर जो है वो ठंडे पानी के साथ रिएक्ट नहीं करता, गर्म पानी के साथ रिएक्ट नहीं करता और स्टीम के साथ भी रिएक्ट नहीं करता। लेकिन जो बच्चों आयरन है आपका, आयरन रिएक्ट करता है स्टीम के साथ। If the hot water tank are made from steel, अगर वो स्टील से बनाए जाते जो कि क्या है, अलॉय है किसका, आयरन का, ठीक है। Then iron would, uh, then iron, iron would react vigorously with the steam formed from the hot water, यानी कि जो गर्म स्टीम निकलती उसके साथ फटाफट रिएक्ट कर जाता आयरन, और आयरन ने अगर स्टीम के साथ रिएक्ट कर लिया तो फिर वहां पे कुछ कंपाउंड बन जाएगा जो, जो कि हमें नहीं चाहिए। तो ठीक है, अब आपको समझ में आ गया, यानी कि कॉपर, कॉपर सी यू यहाँ पे वाटर की आप कोई सी भी फॉर्म ले लो, कोई रिएक्शन नहीं होगी। इसीलिए आपने कॉपर का यूज किया है हॉट वाटर टैंक को बनाने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि what type of oxides are formed when non metal combine with oxygen. ये तो बहुत ही इजी है। देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है, when non metal, when non metal combine with oxygen, ठीक है, नॉन Metal जब ऑक्सीजन के साथ कंबाइन होगा तो क्या होगा? नॉन Metal ले लीजिए सल्फर, सल्फर के रिएक्शन करा दीजिए ऑक्सीजन गैस के साथ, तो क्या प्रोड्यूस होगा बच्चों? सल्फर डाइऑक्साइड गैस प्रोड्यूस होगी। ठीक है, यानी कि सल्फर डाइऑक्साइड कैसी है? एसिडिक है नेचर में, एसिडिक इन नेचर। पढ़ाया था मैंने आपको नॉन मेटेलिक ऑक्साइड्स कैसे होते हैं, एसिडिक नेचर में होते हैं, ये हम एसिड बेस में पढ़ चुके हैं। ठीक है, अगर मैं यहाँ पे कार्बन ले लेती बच्चों, कार्बन की रिएक्शन अगर मैं ऑक्सीजन गैस के साथ कराऊं तो क्या फॉर्मेशन हो जाएगा यहाँ पे? कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रोड्यूस हो जाएगी, कार्बन डाइऑक्साइड गैस का फॉर्मेशन हो जाएगा यहाँ पे। और ये भी क्या है बच्चों, आपकी एसिडिक गैस है, एसिडिक इन नेचर। ओके, तो अब आपको आंसर अच्छे से समझ आ गया होगा कि जब आप एक नॉन Metal की रिएक्शन आप ऑक्सीजन गैस के साथ कराते हैं तो जो गैस बनती है वो कैसी होती है, जो कंपाउंड बनता है नॉन मेटेलिक ऑक्साइड वो कैसा होता है, एसिडिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लास्ट क्वेश्चन है हमारा, नेम टू मेटल्स। आपको दो मेटल्स के नेम बताने हैं जो कि हाइड्रोजन गैस को डिस्प्लेस कर दे डाइल्यूट एसिड में से। ठीक है, तो फर्स्ट हम मेथड पढ़ते हैं, ये क्या कह रहा है कि आपको दो ऐसे मेटल्स का यूज करना है जो कि डिस्प्लेस कर दे। तो मैं यहाँ पे सोडियम ले लेती हूँ और सोडियम की रिएक्शन मैं करा देती हूँ बच्चों डाइल्यूटेड H two S O four के साथ, और डाइल्यूटेड H two S O four के साथ जब रिएक्शन होगी तो क्या बनेगा यहाँ पे, N A two S O four का फॉर्मेशन हो जाएगा और हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस हो जाएगी। ये रिएक्शन मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ। ठीक है, अगर मान लीजिए मैं पोटेशियम के साथ रिएक्ट कराऊं, ठीक है, पोटेशियम की रिएक्शन अगर मैं करा दूं किसके साथ, डाइल्यूटेड H2SO4 के साथ, तो क्या बनेगा बच्चों, पोटेशियम सल्फेट बन जाएगा, K2SO4 का फॉर्मेशन हो जाएगा और हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस हो जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पे क्या बन गया आपका, आपने यहाँ पे Metal लिया, Metal की रिएक्शन डाइल्यूट एसिड के साथ करवाई। ठीक है बच्चों, तो क्या बना यहाँ पे, Metal सॉल्ट और गैस प्रोड्यूस हो गई। ठीक है, क्लियर है इतना पढ़ाया था मैंने आपको ये एसिड बेस में। अब देखिए यहाँ पे दो, दो Metal पूछा था तो हमने लिख दिया, पहला Metal है सोडियम और दूसरा Metal है हमारा पोटेशियम। ओके बच्चों, नेक्स्ट वो बोल रहा है कि आपको ऐसे दो मेटल्स के नेम भी बताने हैं जो कि डिस्प्लेस ना कर पाए डाइल्यूट एसिड को। तो ऐसे दो नेम कौन-कौन से हैं, silver and gold are less reactive metals, are less reactive metals यानी कि लेस रिएक्टिव मेटल्स होते हैं, they do not react with, they do not react with dilute acid. ठीक है, डाइल्यूट एसिड्स के साथ वो बिल्कुल भी रिएक्शन नहीं करते हैं। तो आपके दो Metal सल्फर और गोल्ड, सॉरी सिल्वर और गोल्ड हो जाएंगे जो कि है लेस रिएक्टिव। ओके बच्चों, तो आज की क्लास में सिर्फ इतना ही। आई होप आपको चैप्टर अच्छे से समझ आ रहा है, सारे प्रोसेस आप लिख रहे हैं, प्रॉपर नोट्स बना रहे हैं, तो कोई भी टॉपिक स्किप मत कीजिएगा, आपको बहुत हेल्प मिलने वाली है ट्वेल्थ क्लास में। अगर आपके साइंस है तो आप बहुत ही ज़्यादा इससे बेनिफिट्स ले सकते हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो Motion Foundation channel को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए और मुझे सपोर्ट कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर कीजिए। Thank you so much.